हेलो गाइस, इस वीडियो में कवर करने वाला हूँ लीग वन का आज का match Troyes versus Paris Saint Germain के बीच में होने वाला है। मैच स्टार्ट होगा एट्थ जुलाई ट्वेल्व थर्टी ए एम पे। कंफर्म लाइनअप्स आ जाएगा आज इलेवन थर्टी पी एम पे। तो कंफर्म लाइनअप्स और आफ्टर लाइनअप फाइनल टीम के लिए टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन कर लो। टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन करना बहुत ही ज़रूरी है क्योंकि आफ्टर लाइनअप फाइनल टीम और जो भी फर्दर अपडेट्स न्यूज़ इन्फॉर्मेशन आएगा टेलीग्राम चैनल पे आएगा। और जो भी मैचेस मैं खेलता हूँ मैक्सिमम मैचेस की टीम्स टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड कर देता हूँ। तो टेलीग्राम चैनल पर ही आपको आफ्टर लाइनअप फाइनल टीम मिलेगा। ज्वाइन कैसे करना है, सिंपली जो वीडियो देख रहे हो उसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करो, वहाँ पर टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। उसी लिंक के थ्रू से टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन कर लो। ऑलरेडी ट्वेंटी टू थाउजेंड से ज़्यादा लोग ज्वाइन हो चुका है, आप भी ज्वाइन करो, फ्री में बेनिफिट्स उठाओ। तो फाइनल टीम और फर्दर अपडेट्स आफ्टर लाइन आपको टेलीग्राम चैनल पे मिलेगा। तो सबसे पहले टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन कर लो, लिंक आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उस लिंक के थ्रू से टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन कर लो। आफ्टर लाइन फाइनल टीम और फर्दर अपडेट्स आपको मिल जाएगा टेलीग्राम चैनल पे, लिंक डिस्क्रिप्शन पे है। अब बात कर लेते हैं न्यूज़ की। Recent form head to head record से स्टार्ट करता हूँ। तो ट्रॉयोस और पेरिस सेंट जर्मेन बहुत फ़र्क है। ट्रॉयोस एक लोअर रैंकर टीम है और पेरिस सेंट जर्मेन इस लीग का टॉप टीम है। जो चैंपियन टीम होते हैं ना वो पेरिस सेंट जर्मेन है। लेकिन बहुत सारे प्लेयर्स की न्यूज़ है इस मैच में, बहुत सारे बड़े प्लेयर्स रेस्टेड है इस मैच में, आ, क्योंकि बहुत सारे मैचेस खेलते हुए आ रहा है। पेरिस का जो मेन प्लेयर्स है, इंटरनेशनल ड्यूटी था और भी बहुत सारा वर्कलोड है, उस सारे चीज़ों के लिए इस मैच में बहुत सारे प्लेयर मोस्टली आउट है, वो सब कुछ आपको बताने वाला हूँ। तो ट्रॉयस लास्ट फाइव मैचेस में एक मैच विन किया है, दो मैच ड्रॉ और दो मैच लॉस फेस किए हैं। पेरिस सेंट जर्मेन दो मैच में विन, दो मैच में ड्रॉ और एक मैच में लॉस फेस किए हैं। हेड टू हेड रिकॉर्ड देखोगे तो यहाँ पे भाई कोई भी आ, अगर आप देखोगे ट्रॉयस एक भी मैच विन नहीं किया है। लास्ट फाइव मैचेस की बात करूँ तो पेरिस सेंट जर्मेन हमेशा डोमिनेट करते हैं। और एक चीज़ अब नोट करना, सिर्फ एक मैच में गोल्स खाए थे, फोर ऑन हुआ था उस मैच में टू थाउजेंड फिफ्टीन पे। उससे बाद से एक भी मैचेस में गोल नहीं खाया है पेरिस सेंट जर्मेन, तो क्लीन शीट का हाई चांस है इस मैच में और वो पेरिस सेंट जर्मेन रख सकते हैं। मेरे अकॉर्डिंग और ऑन द पेपर के according Paris Saint Germain highly favourite है। मुझे भी लगता है Paris Saint Germain far better football खेलने वाले हैं कंपेयर टू ट्रॉयोस। अब बात कर लेते हैं इंजरी डाउटफुल प्लेयर्स की न्यूज़ की, तो बहुत बड़े लिस्ट है। यहाँ पे ट्रॉयस के लिए सेलमार, सुक ह्योनजुन और यहाँ पे मुटोमो आउट है। यहाँ पे इंजरी भी आप देख सकते हो, ग्रोन इंजरी है एक, एक प्लेयर का, एक येलो कार्ड और एक थाई इंजरी की वजह से आउट है। अब बात करूँ यहाँ पे पेरिस सेंट जर्मन मतलब पीएसजी की टीम की, तो बार्नेट नी इंजरी की वजह से आउट है, डगबा angle injury, Di Maria rested है और होना भी चाहिए, इंटरनेशनल ड्यूटी था। डोंडुमा सेम चीज़ है, इंटरनेशनल ड्यूटी के वजह से रेस्टेड है। गुया इलनेस यहाँ पे लेटिलिया groin injury, Marquinhos rest, Neymar rest, Paredes rest, पेबेलेला रेस्ट यहाँ पे सर्जियो रैमोस, लेकिन इंजरी अभी तक हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं है, मतलब फिट नहीं है रैमोस, सो रैमोस भी इस मैच को मिस आउट कर सकते हैं। भट्टेटी भी रेस्टेड है क्योंकि इंटरनेशनल ड्यूटी हाल ही में ख़त्म करते हुए आ रहा है। तीन सारे प्लेयर्स को पिक मत करना, कोई भी नहीं खेलने वाले हैं इस मैच में। अब बात कर लेते हैं पॉसिबल लाइनअप्स के और सारे प्लेयर्स के बारे में डिटेल्स में बताने की कोशिश करूंगा। अब ट्रॉयस टीम से स्टार्ट करते हैं। तो ट्रॉयस टीम की तरफ से गोलकीपर्स में आपको गैथ्यूड गैलोन आपको खेलते हुए दिखेगा और गोलकीपर थोड़ा दिक्कत है ट्रॉयस का चूज कर मतलब बोल पाना, लेकिन पॉसिबल लाइनअप्स में दो रखे जो दे रखे वो है गैलोन, लेकिन चेंजेस हो सकते हैं गोलकीपर्स। डिफेंडर्स की बात करूँ तो ईसा कैबरो है, गैब्रियल मोटुमोमो है, यहाँ पे रमिंगा कमोनो, योनिस सेलीमेर। तो कोई भी डिफेंडर्स को मैं सजेस्ट नहीं करूँगा। अगर आपको लगता है जीरो जीरो स्कोर शीट होगा तब एक चीज़ है, क्योंकि लीग के स्टार्टिंग में जीरो जीरो हो सकते हैं, पॉसिबिलिटी है। सो आप अगर एक डिफेंडर्स को प्रेफर करना चाहते हो तो सैलेमार या कबोड़ो में से किसी एक को आप ले सकते हो। मिडफील्डर्स की बात करूँ तो डायलन कैम्बोस्ट है, फ्लोरिन टर्डियो, करीम अजुमान और अटैकिंग में आपको लेवी लमुका, योन टोजुगार और यहाँ पे रिपाट आपको खेलते हुए दिख जाएगा। पेनाल्टी टेकर टडुआ है, यहाँ पे फ्लोरिन टडुआ आपको पेनाल्टी टेक करते हुए दिखेगा। फ्री किक कॉर्नर आपको कैम्पोस्ट और टडुआ करते हुए दिख जाएगा। तो ये दो प्लेयर बहुत इम्पैक्टफुल प्लेयर है ट्रॉयस के तरफ से। मास्ट हैव पिक की बात करूँ तो देखो यहाँ पे टजुगर रिपार्ट, ये दो अटैकिंग में अच्छे प्लेयर है। अगर गोल स्कोर करते हैं तो यही दो प्लेयर्स में से मोस्ट प्रॉब्ली करने वाले हैं। टडू टडू पेनाल्टी में बहुत स्ट्रॉन्ग है, पेनाल्टी पे हमेशा गोल करते हैं, तो पेनाल्टी मिल गया तो गोल स्कोर कर सकते हैं और बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है कैम कैम्पोस्ट और टडू, ठीक है। और डिफेंस में ऑलरेडी मैं आपको बता दिया सैलेमोर और कबोडो इंपॉर्टेंट है और गोलकीपर मास्ट हैव पिक है यहाँ पे गैथूड गैलोन। तो इनमें से ज़्यादातर प्लेयर्स पिक करने की कोशिश करना जो मैं टिक मार्क किया हूँ। अब बात कर लेते हैं पीएसजी मतलब पेरिस सेंट जर्मेन की पॉसिबल लाइनअप्स की और सारे प्लेयर्स के बारे में बताऊंगा। अब बात कर लेते हैं गोलकीपर से तो काइलर नेवास आपको खेलते हुए दिखेगा, तो क्योंकि गलगानू डोंडुमा को रेस्टेड किया गया है। नेवास लगातार अच्छे परफॉर्मेंस पुटअप किया है पेरिस के लिए, लेकिन अभी गिलगानू डोंडुमा भी आ चुका है जो वर्ल्ड क्लास सेव करते हुए इटाली को चैंपियन किया है यूरो लीग में, सो उनको भी मौका डेफिनेटली मिलेगा। लेकिन अभी मुझे लगता है नेवास ही स्टार्ट करने वाले हैं। डिफेंडर्स में अशरफ हकीमी है, अबूदायो डियालो है, पर्सनल किम्पाम्पे और यहाँ पे करजुआ है। चारों ही डिफेंडर्स बहुत इंपॉर्टेंट है और चारों ही डिफेंडर्स को मैं सजेस्ट करूंगा आप अपने टीम में रखो। लेकिन अगर आप अटैकिंग में या मिडफील्डर्स में ज़्यादा स्ट्रेंथ दिखाना चाहते हो अपने टीम में, ड्रीम टीम में, तो डेफिनेटली आप एक डिफेंडर कम कर सकते हो अगर आपको लगता है गोल ज़्यादा स्कोर करेगा पेरिस सेंट जर्मन और मिडफील्डर अटैक ज़्यादा कैपेबल होगा, तो डेफिनेटली आप ज़्यादा अटैकर मिडफील्डर बढ़ा सकते हो एक डिफेंडर्स को छोड़ते हुए। कौन सा डिफेंडर्स आप छोड़ सकते हो? देखो हकीमी और किम्पाम्बे दो मास्टर पिक है। किम्पाम्बे का एसिस्ट पोटेंशियल बहुत हाई है, हकीमी एक साइड का कॉर्नर लेगा और फ्री किक भी ले सकते हैं। ऊपर से हकीमी गोल थ्रेटिंग एबिलिटी दिखा सकते हैं। इंटर मिलान में ज़बरदस्त परफॉर्मेंस पुट अप किए थे, अभी इस सीजन न्यू सीजन है पेरिस के लिए, तो मुझे लगता है हकीमी बहुत इंपैक्टफुल प्लेयर बन सकते हैं। तो हकीमी और यहाँ पे किम्पेम्बे मास्टर पिक है। डियालो और कर्जुआ में से किसी एक को आप डेफिनेटली पिक करना और एक को आप छोड़ सकते हो अगर आप ज़्यादा अटैकिंग में स्ट्रेंथ दिखाना चाहते हो। मिडफील्डर्स की बात करूँ तो आंद्रे हरेरा है, इद्रिसी गाया अभी भी डाउटफुल है, खेलेगा नहीं खेलेगा लाइन अप आने के बाद पता चलेगा। विंसडुलम आपको खेलते हुए दिखेगा। अटैकिंग में Julian Draxler, Marco Icardi, Kylian Mbappe. देखो इकार्दी इस सीजन बहुत कम मौका इनको मिलने वाले, तो जितने भी मौका मिलेगा उनको एक्सलेट करना पड़ेगा। तो इकार्डी इस मैच में डेफिनेटली अच्छे इंपैक्ट डाल सकते हैं। तो इकार्डी एक ऐसे प्लेयर मतलब hit and miss type of player मुझे उतना खास पसंद नहीं आते जो हिट एंड मिस होते हैं टाइप ऑफ होते हैं। तो इकार्डी आज के मैच में गोल कर सकते हैं, लेकिन मैं इस प्लेयर को उतना ज़्यादा बिलीव नहीं करता हूँ। मैं कुछ कुछ प्लेयर्स है जित जो गोल भी करते हैं फिर भी मैं दूसरे मैच में नहीं लेता हूँ। जैसे आप अगर देखोगे स्पेन की टीम में एसेंशियो है, मैं उनको कभी भी नहीं लेता हूँ क्योंकि वो hit and miss type of player है। तो इस वजह से सेम टू सेम इकार्डी भी है, लेकिन ये गोल कर सकती है इस मैच में, इस वजह से एक लेने वाला प्लेयर बन सकते हैं। सो इस टीम से टॉप पिक की बात करूँ तो देखो कायलान एम्बापे के बारे में बताने की ज़रूरत नहीं है, सब लोग जानते हो। और वो भाई थोड़ा प्रेशर में रहेगा क्योंकि पेनाल्टी मिस किया था यूरो लीग में और वहाँ से हार गया था फ्रांस की टीम। तो कायलान एम्बापे को वापसी करना है तो डेफिनेटली इस मैच में बहुत सारे गोल आपको देखने को मिल सकते हैं एम्बापे के तरफ से। सो इस टीम से टॉप पिक की बात करूँ और उससे पहले penalty taker Kylian Mbappe no doubt, free kick corner taker Wijnaldum और हकीमी आपको लेते हुए दिखेगा। टॉप पिक में आते हैं Kylian Mbappe, Marco Icardi, Julian Draxler, Wijnaldum और यहाँ पे चारों ही डिफेंडर्स। और साथ में यहाँ पे आंद्रे हरेरा एक ग्रैंड लीग ऑप्शन बन सकती है, जो ग्रैंड लीग का ऑप्शन ढूंढते हो आंद्रे हरेरा को डेफिनेटली इंक्लूड कर सकते हो ग्रैंड लीग ऑप्शन में। तो इनमें से ज़्यादातर प्लेयर्स पिक करने की कोशिश करना, आपको बेहतरीन परफॉर्मेंस करते हुए दिख जाएगा। दो प्लेयर मैं ग्रैंड लीग में मतलब बताने की कोशिश करूंगा जो कैप्टनसी का बहुत अच्छा चॉइस होगा, एक तो जूलियन ड्राक्सलर और एक मार्को इकार्डी। तो ये दो प्लेयर ग्रैंड लीग में आप definitely captain vice captain try कर लेना। अब बात करूँ मेरी prediction की तो मैं two zero P S G win सोच रहा हूँ, टू प्लस गोल भी हो सकते हैं। और अगर ट्रॉयस बहुत बेटर फुटबॉल खेले तो एक गोल आप देख सकते हो ट्रॉयस की तरफ से, लेकिन बहुत ही कम चांस है। तो टू जीरो मेरी एक्सपेक्टेशन है, मेरी prediction है। मेरी फैंटेसी टीम देखोगे तो कुछ इस तरीके सा है, लेकिन वाइस कैप्टनसी पे मैं रिस्क लिया हूँ। अब वाइस कैप्टनसी सेफ जाना चाहते हो, इकार्डी, विंसडोलम, ड्राक्सलर, ये थ्री बेस्ट चॉइस है। लेकिन मैं गया हूँ हकीमी के साथ क्योंकि एक डिफेंडर ऑलरेडी मैं कम लिया हूँ, उसका रीज़न है मैं अटैकिंग पे ज़्यादा ध्यान दिया हूँ। अगर मैं इकार्डी या ड्राक्सलर, विंसडोलम किसी एक को अब मैं ड्रॉप कर देता हूँ, वो स्कोर कर देते हैं तो मैच वहाँ पर ही फिनिश हो जाएगा। तो अगर आप ये चारों ही प्लेयर को लेना चाहते हो तो भाई एक डिफेंडर आपको ड्रॉप करना पड़ेगा। और मैं कर्जोआ का ड्रॉप किया हूँ, कर्जोआ लेना है किसी एक को ड्रॉप करो एम्बापे को छोड़ के, तो आप कर्जोआ को इजीली ले पाओगे। मेरा कैप्टनसी एम्बापे को गया है, पेनाल्टी लेते हैं, बहुत इंपैक्टफुल प्लेयर है, किसी भी मतलब किसी भी ओपोनेंट के खिलाफ ये कभी भी गोल कर सकती है। बहुत ही अच्छा फुर्तीला प्लेयर है, आप सब लोग जानते हो, उतना मतलब इनको बताने की ज़रूरत नहीं है, इनके एबिलिटी के ऊपर कोई भी शक नहीं है। हाकिमी मेरा वाइस कैप्टन है, लेकिन वाइस कैप्टनसी रिस्की होगा। इकार्डी विजडम ड्रक्सलर में से रख सकते हो सेफ्टी के लिए। सो ये मेरा अभी तक का टीम है, लेकिन ये टीम फाइनल नहीं है। आफ्टर लाइनअप आपको चेंजेस दिख सकते हैं, क्योंकि लाइनअप में अगर कोई भी प्लेयर आते हैं न्यू बड़े प्लेयर, तो मैं डेफिनेटली उनको इंक्लूशन करूँगा। तो इस वजह से जो भी फर्दर अपडेट्स और आफ्टर लाइनअप फाइनल टीम होगा आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा। तो टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन कर लो, लिंक आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उस लिंक के थ्रू से टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन कर लो फाइनल टीम फर्दर अपडेट्स के लिए। आई होप आपको वीडियो पसंद आए, पसंद आए तो फ्रेंड्स के साथ शेयर कर लेना और एक लाइक जरूर से कर लेना, मोटिवेशन मिलेगा। और सबसे जो इम्पोर्टेंट है, ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखना, पास वाला बेल आइकन प्रेस करके रखोगे तो जब भी मैं वीडियो डालूंगा आपके पास नोटिफिकेशन आ जाएगा और आप देख पाओगे। तो थैंक यू, धन्यवाद वीडियो देखने के लिए।